हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CIVILS EDUCATION में। आज हम लोग कर रहे हैं UPPCS RO ARO के लिए 2022-23 के लिए टेस्ट नंबर सेवन। और जो स्टूडेंट UPPCS pre 2023 के लिए एंगेज हैं वो सब भी इन सब टेस्टों को देखते रहें। UPPCS RO ARO वाले टेस्ट जो हैं, अब से UPPCS RO ARO के जो भी टेस्ट होंगे इसको हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों में करेंगे, ठीक है। बाइलिंगल रहेगा तो इंग्लिश मीडियम वालों को भी दिक्कत नहीं रहेगी। थोड़ा फॉन्ट ज़रूर छोटा हो जाएगा, बट आप लोग इसको रोटेशन पे देखिएगा, फुल स्क्रीन पे देखिएगा तो दिक्कत नहीं होगी। चलिए शुरू करते हैं। और जो पुराने टेस्ट हैं वो सारे प्लेलिस्ट पे पड़े हुए हैं, रिवाइज करते रहें आप लोग। पहला क्वेश्चन यहाँ पे एमपीसी के बारे में पूछा है, मौद्रिक नीति समिति के बारे में पूछा है। यहाँ पे सबसे पहले एमपीसी के बारे में जान लेते हैं। मौद्रिक नीति जो समिति है इसका गठन कौन करता है? Central government. गठन सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा होता है और इस समिति को जो हेड करता है, चेयर करता है, वो आरबीआई के गवर्नर करते हैं, ठीक है, आरबीआई के गवर्नर करते हैं। गठन पूछा जाए तो सेंट्रल गवर्नमेंट लगाना है और समिति के जो अध्यक्ष होते हैं वो आरबीआई गवर्नर होते हैं। ऐसा प्रोविज़न है 1934 का जो आरबीआई एक्ट है, ठीक है, इसमें ऐसा प्रोविज़न है। तो यहाँ से हम लोगों को एक चीज़ और समझ में आती है कि जिन संस्थाओं का गठन संसद के किसी अधिनियम के द्वारा होता है, ऐसी संस्थाओं को स्टैट्यूटरी बॉडी बोलते हैं, यानी सांविधिक संस्थाएँ बोलते हैं। ये चीज़ सीख रखी है हम लोगों ने पहले भी। पुराने टेस्टों में हम लोगों ने इंस्ट्रूमेंट भी पढ़े थे, मॉनेटरी पॉलिसी के जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं, मतलब एमपीसी करती क्या है। हम लोग रेपो रेट के बारे में पढ़ते हैं, रिवर्स रेपो रेट के बारे में पढ़ते हैं, एलएएफ के बारे में पढ़ते हैं, बैंक रेट के बारे में पढ़ते हैं, सीआरआर पढ़ते हैं, सीआरआर यानी कैश रिजर्व रेशियो, और एसएलआर पढ़ते हैं, ये सारी चीज़ें पढ़ते हैं। और जो सबसे इंपॉर्टेंट था ओएमओ, ओपन मार्केट ऑपरेशन। और ये सब जो टूल्स हैं इनसे होता क्या है, इससे मार्केट में एक बिजनेस साइकिल बनी रहती है, प्राइस की स्टेबिलिटी बनी रहती है, भारत की इकोनॉमिक ग्रोथ तेज करने की कोशिश की जाती है, मार्केट के अंदर पैसा बढ़ाना है या फिर मार्केट से पैसा खींचना है, ये सारी चीज़ें इन सब दरों से होता है। इसी चीज़ को बोलते हैं मार्केट के अंदर लिक्विडिटी बढ़ रही है या फिर घट रही है। मार्केट के अंदर लिक्विडिटी बढ़ने का मतलब है लोगों के पास पैसा आ गया, पॉकेट में पैसा आ गया। लिक्विडिटी घटने का मतलब है लोगों के पास पैसा नहीं है। और यही चीज़ डिसाइड करती है डिमांड को और सप्लाई को। 2016 से पहले तो एमपीसी का कोई नामो निशान नहीं था। 2016 से पहले सिर्फ एक ही आदमी के पास पूरे डिसीजन लेने के अधिकार थे, वो था आरबीआई गवर्नर। ये जो हम लोगों ने अभी टूल्स पढ़े, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव, ये सब कौन डिसाइड करता था? सिर्फ आरबीआई गवर्नर। लेकिन अब क्या होता है, अब एमपीसी करती है काम, ठीक है, एमपीसी करती है। एमपीसी का जो कोरम होता है वो चार लोगों का होता है और हर एक मेंबर के पास एक वोट का अधिकार होता है और वोटों की संख्या बराबर होने की स्थिति में अंतिम निर्णय जो होता है वो आरबीआई गवर्नर का होता है। क्लियर है? ये इतनी चीज़ें हम लोगों को एमपीसी के बारे में पढ़ना था। अब जल्दी से क्वेश्चन कर लीजिए, अब हो जाएगा, बहुत आसान हो जाएगा।
पहला स्टेटमेंट है आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति आरबीआई अधिनियम 1934 के तहत स्थापित एक सांविधिक निकाय है, स्टैट्यूटरी बॉडी है। क्लियर है, सीख लिया हम लोगों ने। दूसरा है केंद्रीय वित्त मंत्री जो फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं इस समिति के पदेन अध्यक्ष होते हैं, एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं। तो ये तो गलत है, एक्स ऑफिशियो चेयरमैन खुद आरबीआई गवर्नर होते हैं, ठीक है, आरबीआई गवर्नर, दूसरा गलत है। तीसरा, इस समिति के निर्णय बहुमत के आधार पर लिए जाते हैं और समान मतों की स्थिति में आरबीआई गवर्नर का निर्णायक मत होता है। ये सीख लिया, ठीक है। यह समिति आर्थिक विकास के लक्ष्य को सेंट्रल गवर्नमेंट का, भारत सरकार का जो भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट का मॉडल है, एमपीसी इसके साथ ही साथ चलती है, इस डेवलपमेंट मॉडल को ध्यान में रखते हुए ही बनाई जाती है, लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए मुद्रा स्थिरता को बनाए रखने हेतु कार्य करती है, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरे पॉइंट को निकाल दीजिए, बाकी सब सही हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट है। समझ आया? चलिए दूसरा प्रश्न देखिए। दूसरा प्रश्न है, उच्च एवं लगातार बढ़ती हुई गैर निष्पादित परिसंपत्तियां यानी एनपीए, नॉन परफॉर्मेंस एसेट्स का आर्थिक वृद्धि दर पर क्या प्रभाव पड़ता है? एनपीए क्या होते हैं? इनको बैड लोन्स भी बोलते हैं, है ना, बैड लोन्स। ये बैंकों की ऐसी परिसंपत्तियां होती हैं, ऐसे एसेट्स होते हैं जिन पर बैंकों को कोई भी बेनिफिट नहीं मिलता है, ठीक है, कोई भी फ़ायदा नहीं मिलता है, जबकि ये पैसा बैंकों का ही होता है। जैसे किसी कंपनी ने एक हज़ार करोड़ का लोन लिया और वो कंपनी अब स्थिति में ही नहीं है इस लोन को वापस करने के लिए, तो ये जो हज़ार करोड़ रुपए है ये तो बैंक का बर्बाद हो गया एक तरह से, तो बैंक का बहुत बड़ा लॉस है। यहाँ पे कंपनी के साथ साथ किसी व्यक्ति का भी आप एग्जाम्पल ले सकते हो। विजय माल्या साहब पैसा लेके उड़ गए और जो हज़ारों करोड़ का ये लोन लिए थे वो वापस तो कर नहीं रहे, तो ये पैसा बैंक के लिए बैड लोन बन गया है, है ना, इसी को एनपीए बोलते हैं। और बैंक के बारे में आप जानते हो कि बैंक क्या करता है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट में बहुत बड़ी भूमिका अदा करता है। लोग बैंक आ रहे हैं, विड्रॉ कर रहे हैं, डिपॉजिट कर रहे हैं, सेविंग स्कीम में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो यही सब चीज़ें तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती हैं। और यही सब अगर नहीं होगा तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कैसे होंगी? डिमांड सप्लाई तो यही सब चीज़ें डिसाइड करेंगी ना। तो इसका जवाब बहुत आसान है, आप पढ़िए दूसरा ऑप्शन पढ़िए, आर्थिक वृद्धि दर धीमी हो जाती है, बिल्कुल हो जाएगी धीमी, बी ऑप्शन सही है। तीसरा प्रश्न देखिए, नीति आयोग की स्थापना के उद्देश्यों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। नीति कमीशन पूछा है, नीति कमीशन एक समय पर तो नहीं था, आया कब? 2014 में। इससे पहले नीति की जगह पे कौन होता था? प्लानिंग कमीशन होता था, है ना, जिसकी स्थापना 1950 में हुई थी। लेकिन प्लानिंग कमीशन में वो बात नहीं थी जो नीति कमीशन में है। ये बात कौन सी है? ये बात है सबको साथ में लेके चलना, सबको साथ में लेके चलना। नीति आयोग सबको साथ में लेके चल रहा है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि यहाँ पे स्टेट्स का पार्टिसिपेशन अच्छा खासा हो गया है। प्लानिंग कमीशन में स्टेट्स का रोल नहीं था, यूटीज़ का रोल नहीं था। नीति कमीशन में हर कोई है, यूटीज़ भी हैं, स्टेट्स भी हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट तो है ही। अब राज्यों की बातें सुनी जाती हैं, अब यूटीज़ की बातें सुनी जाती हैं, क्योंकि नीति कमीशन का जो आप स्ट्रक्चर देखेंगे उसमें राज्यों के सीएम मेंबर हैं, यूटीज़ के जो भी हैं एडमिनिस्ट्रेटर हैं या फिर सीएम हैं, वो भी इसके मेंबर हैं। पहले मेंबर नहीं हुआ करते थे जब प्लानिंग कमीशन हुआ करती थी, पूरा का पूरा कब्जा था सेंट्रल गवर्नमेंट का। और जब सभी लोग मिलके काम करते हैं तो इस चीज़ को बोला जाता है कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। याद आ रहा पॉलिटी, सहकारी संघवाद। तो, तो नीति कमीशन एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है सहकारी संघवाद का। अब कर लेंगे, चलिए फटाफट करिए। पहला क्या है, ग्रामीण स्तर पर योजनाओं का निर्माण करना तथा उच्च स्तर पर पहुंचाना, बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा है अर्थव्यवस्था के उन क्षेत्रों पर विशेष ध्यान देना जहां आर्थिक वृद्धि से लाभ नहीं पहुंचा है। ये सब काम है नीति कमीशन के। तो यहाँ पे दोनों सही हैं, लेकिन यहाँ पे पूछा है गलत कौन है, तो गलत कोई भी नहीं है, तो डी सही हो जाएगा। कर लेंगे, चलिए। चौथा है निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य मूल्य दर पर, सामान्य मूल्य दर पर नॉर्मल प्राइस रेट पर के आधार पर मुद्रास्फीति का प्रकार नहीं है। क्रीपिंग इन्फ्लेशन, रेंगती स्फीति, walking inflation, demand pull inflation और हाइपर इन्फ्लेशन। यहाँ पे सी ऑप्शन ऐसा है जो सामान्य मूल्य दर के आधार पर इन्फ्लेशन का टाइप नहीं है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। पांचवें में पूछा है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के संदर्भ में बताइए। यह एक अल्पकालिक निवेश होता है। ये अल्पकालिक नहीं होता है, ये लॉन्ग टर्म निवेश होता है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होता है। अगर आप किसी दूसरे देश में कंपनी खोलना चाह रहे हैं तो एक साल के लिए थोड़ी ना खोलना चाह रहे हैं, या फिर छः महीने के लिए थोड़ी ना खोलना चाह रहे हैं। आप लॉन्ग टर्म का ही यहाँ पे टारगेट लेके चलेंगे। अगर आप किसी कंपनी में दस परसेंट पूंजी का निवेश करते हैं तो इसको एफडीआई माना जाता है। तो ये फैक्ट याद रखना दस परसेंट का। अगर एलोन मस्क साहब टाटा कंपनी में दस परसेंट पूंजी का इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये एफडीआई माना जाएगा। और जो एफडीआई का टाइम लिमिट होता है वो वन ईयर से प्लस होता है। एक साल से ज़्यादा के लिए अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वो एफडीआई माना जाएगा। और ये अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग होता है, ठीक है, वो ये प्री डिटरमिन होता है। पहला स्टेटमेंट तो देख लिया हम लोगों ने, ये गलत है, लॉन्ग टर्म होता है, अल्पकालिक नहीं होता है। दूसरा है एफडीआई में क्षेत्रवार, यही मैं यहाँ पे बता रहा था कि इसको अलग अलग सेक्टर के हिसाब से अलग अलग टाइम लिमिट डिसाइड किया गया है। एफडीआई में क्षेत्रवार अधिकतम सीमा पहले से निर्धारित होती है, ठीक है। पहला गलत है, दूसरा सही है। यहाँ पे गलत बताना है, ठीक है, गलत बताना है, ध्यान रखना इन सब चीज़ों का, ये गलत हो जाएगा। चलिए छठवां देखिए, निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रीय आय नेशनल इनकम में सम्मिलित नहीं किया जाता?
ये ऑप्शन में काला धन लिखा है, ब्लैक मनी, ये तो नेशनल इनकम नहीं होगी ना, नेशनल इनकम नहीं होगी। जुआ से जो पैसा आ रहा है, तस्करी करके पैसा आ रहा है, सट्टेबाजी से जो पैसा आ रहा है, यानी जो इलीगल एक्टिविटी से पैसा जनरेट हो रहा है किसी देश के अंदर, तो वो उसका नेशनल इनकम नहीं माना जाता। अगर कोई विदेशी हमारे देश में रह के पैसा कमा रहा है तो वो हमारी नेशनल इनकम थोड़ी ना हुई, है ना। तो बी ऑप्शन भी नेशनल इनकम में काउंट नहीं होगी। तीसरा भी नेशनल इनकम में काउंट नहीं होगी। यहाँ पे सभी सही है, डी ऑप्शन सही है। सातवां प्रश्न यहाँ पे लेजिस फेयर के बारे में पूछा है। इसको हम लोग कर चुके हैं एक बार, अगर आप लोगों को ध्यान आ रहा हो। इसका मतलब होता है कंप्लीट फ्री इकोनॉमी, ठीक है, कंप्लीट फ्री इकोनॉमी। यहाँ पे गवर्नमेंट का रोल नहीं होना चाहिए, स्टेट का रोल नहीं होना चाहिए। किसमें रोल नहीं होना चाहिए? ट्रेड में, ठीक है, डिमांड सप्लाई में। डिमांड सप्लाई ये मार्केट पे छोड़ देना चाहिए। जो ड्राइविंग फोर्स है वो डिमांड और सप्लाई होना चाहिए। तो यहाँ पे प्रोडक्शन पर और डिस्ट्रीब्यूशन पर गवर्नमेंट का कोई भी हस्तक्षेप नहीं चाहिए। इसको हिंदी में आहस्तक्षेप की नीति भी बोलते हैं, लेकिन उन्होंने आहस्तक्षेप नहीं लिखा ना, नहीं तो आंसर कर ही लेते तुरंत। लेजिस्फेयर लिखा हुआ है, ये ऑप्शन पढ़िए यहाँ पे, आर्थिक निर्णय लेने में सरकार का कम से कम हस्तक्षेप, सही है, ये ऑप्शन सही है। चलिए आठवां प्रश्न देखिए, अर्थव्यवस्था का वह क्षेत्र जो प्राथमिक क्षेत्र के उत्पादों को अपनी गतिविधियों में कच्चे माल की तरह उपयोग करता है। Primary sector, secondary sector, tertiary sector, इसको अच्छे से हम लोगों ने पढ़ रखा है, बार बार रिपीट करने का भी कोई मतलब नहीं है। इसलिए बोल रहे हैं कि जो भी टेस्ट कराए जा रहे हैं उनको सीक्वेंसली देखते रहें आप लोग, ताकि कुछ भी चीज़ें आपसे छूटे ना। प्राइमरी सेक्टर में कृषि से संबंधित सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी आ जाती हैं और प्राइमरी सेक्टर ये रॉ मटेरियल होता है सेकेंडरी सेक्टर का, क्योंकि सेकेंडरी सेक्टर में क्या है, कारखाना है, मैन्युफैक्चरिंग है, बिस्किट बनाने की कंपनी है। बिस्किट किससे बनेगा? गेहूँ से। गेहूँ कहाँ से लाओगे? प्राइमरी सेक्टर पर जाना पड़ेगा। तो गेहूँ रॉ मटेरियल हुआ ना बिस्किट का, और गेहूँ प्राइमरी सेक्टर है, इसलिए बोला जा रहा है कि प्राथमिक क्षेत्र के उत्पादों को अपनी गतिविधियों में कच्चे माल की तरह उपयोग कौन करेगा? द्वितीयक सेक्टर करेगा। और जब कंपनी बिस्किट बना लेगी तो इसे मार्केट में भेजना पड़ेगा। मार्केट में कैसे आएगा? पैकिंग होके आएगा, किसी वाहन से आएगा, है ना, वाहन से आएगा, ट्रांसपोर्टेशन से आएगा। तो ट्रांसपोर्टेशन क्या है? टर्सरी सेक्टर हो जाएगा, सर्विस सेक्टर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट कीजिए। नौ में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था विश्व बैंक समूह का भाग नहीं है? World bank group. पांच ऑर्गन पढ़ते हैं ना हम लोग, जिसमें से एक सबसे बड़ा ऑर्गन पढ़ते हैं हम लोग आईबीआरडी, है ना, IBRD, International Bank for Reconstruction and Development, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक। ये पहला इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है वर्ल्ड बैंक का।
दूसरा ऑर्गन होता है बहुपक्षीय विनियोग गारंटी संस्था, जो इंग्लिश वाले हैं अपना इंग्लिश देखते रहें। तीसरा जो होता है अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, फाइनेंस कॉरपोरेशन, आईएफसी। लेकिन आपको ध्यान रखना है, ये जो अंतर्राष्ट्रीय मॉनेटरी फंड हम लोग पढ़ते हैं, आईएमएफ पढ़ते हैं, आईएमएफ, ये वर्ल्ड बैंक ग्रुप का ऑर्गन नहीं होता है। सी ऑप्शन गलत है। चौथे ऑप्शन में लिखा है international centre for settlement of investment dispute, ये भी ऑर्गन होता है, ये चौथा ऑर्गन है। और पांचवा जो ऑर्गन है वो है अंतर्राष्ट्रीय विकास परिषद, इंटरनेशनल डेवलपमेंट काउंसिल। रिवाइज करा दें फिर से। पहला ऑर्गन आईबीआरडी, दूसरा बहुपक्षीय विनियोग गारंटी संस्था, तीसरा अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, चौथा निवेश विवादों के समाधान के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्र और पांचवा है अंतर्राष्ट्रीय विकास परिषद आईडीसी। आईएमएफ नहीं होता है। ठीक, चलिए दसवां देखिए, निम्नलिखित में से किसे आदर्श सिक्का यानी गुड कॉइन कहा जाता है? आप लोगों ने इकोनॉमी में दो चीज़ें पढ़ी होंगी, दो प्रकार की मनी पढ़ी होंगी। एक मनी हम लोग पढ़ते हैं फिएट मनी, फिएट मनी, और दूसरी मनी जो पढ़ते हैं, करेंसी पढ़ते हैं, कमोडिटी मनी। कुछ याद आ रहा? कमोडिटी मनी, इसका क्या मतलब है? फिएट मनी के एग्जाम्पल्स होते हैं नोट। अगर गवर्नमेंट ने इस कागज़ के टुकड़े को, इस नोट को लीगल टेंडर दिया हुआ है तो फिर इसकी वैल्यू है, फिर इस नोट की वैल्यू है। एक कागज़ के टुकड़े पे सौ रुपये लिखा है तो इसकी मार्केट में वैल्यू सौ रुपये की है, किसी पे हज़ार लिखा है तो हज़ार रुपये की वैल्यू है। मान लो गवर्नमेंट ने लीगल टेंडर हटा लिया, तब इस कागज़ के टुकड़े की क्या वैल्यू है? कोई वैल्यू रहेगी? कुछ भी वैल्यू नहीं रहेगी। जैसे आपने नोटबंदी में देखा था, हज़ार रुपये का नोट बंद कर दिया था गवर्नमेंट ने अचानक घोषणा करके, तो फिर इस हज़ार के नोट की कोई वैल्यू है? कागज़ के टुकड़े की कुछ वैल्यू है? कुछ भी वैल्यू नहीं है। और वही दूसरी तरफ होता है कमोडिटी मनी, जैसे गोल्ड हुआ, सिल्वर हुआ, या फिर सिक्के हुए, पाँच रुपये का सिक्का, दस रुपये का सिक्का। तो करेंसी तो ये सिक्का भी है। मान लीजिए दस रुपये के सिक्के को गवर्नमेंट ने बंद कर दिया, लीगल टेंडर जो था गवर्नमेंट का दस रुपये के सिक्के पे वापस ले लिया, विड्रॉ कर लिया, तो ऐसा थोड़ी ना कि ये दस रुपये का सिक्का अब बेकार हो गया। भले ही वो दस रुपये में ना चले, लेकिन ये जिस चीज़ का बना है उसकी तो वैल्यू है। ये कॉपर का बना है, तांबे का बना है, तो तांबा तो बिक ही जाएगा ना मार्केट में। इस सिक्के को हम पिघला लेंगे, अगर बहुत सारे सिक्के हैं तो बहुत सारा हमें मटेरियल मिल जाएगा तांबे का, उसको हम बेच सकते हैं। तो ये तो बातें होंगी फिएट मनी और कमोडिटी मनी पर। उसी तरह यहाँ पे ये आदर्श सिक्का जो लिखा है, कुछ कुछ मिलता जुलता है इससे। इसको समझने के लिए आप एक सिक्का ही ले लीजिए। ये पीतल का सिक्का है, दो सौ रुपये का है। लीगल टेंडर जो गवर्नमेंट का है दो सौ रुपये का है, यानी इस सिक्के का जो अंकित मूल्य है वो दो सौ रुपये है। दो सौ रुपये वैल्यू है मार्केट में, दो सौ रुपये में चल जाएगा, दो सौ रुपये की चीज़ आप ला सकते हो। लेकिन ये सिक्का जिस चीज़ का बना है कॉपर का, इस कॉपर की वैल्यू है क्या दो सौ रुपये की? नहीं है। ये इतना महंगा नहीं बिकेगा। एक छोटा सा सिक्का अगर सिर्फ कॉपर के फॉर्म में आप बेचोगे तो दो सौ रुपये नहीं पाओगे। ठीक।
तो आपको यहाँ पे आदर्श सिक्का में बस इतना ही जानना है, अंकित मूल्य जो होता है वो ज़्यादा रहेगा उसके वास्तविक मूल्य से, ओरिजिनल वैल्यू से। सी ऑप्शन में पढ़िए, वह सिक्का जिसका अंकित मूल्य वास्तविक मूल्य से अधिक हो। समझ आया? ग्यारहवा देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य देश नहीं है? ये तो बेसिक से क्वेश्चन है, इसमें जो हम लोगों को याद रखना पड़ता है बस वही जानी है। म्यांमार नहीं होता है, म्यांमार ऑप्शन में रहता है। सार्क में कितने देश हैं? आठ देश हैं, जैसे भारत है, श्रीलंका है, भूटान है, मालदीव है, पाकिस्तान है, है ना, पाकिस्तान है, नेपाल है, नेपाल के बाद बांग्लादेश, बांग्लादेश के पास में म्यांमार भी है और अफगानिस्तान है, लेकिन म्यांमार नहीं है। सी सही है। चलिए बारहवां देखिए, बाजार कीमत पर, मार्केट प्राइस पर शुद्ध घरेलू उत्पाद, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट से क्या तात्पर्य है? यहाँ पे देखिए नेट लिखा है ना, शुद्ध लिखा है, तो शुद्ध कैसे निकलता है? उसमें से लॉस हटाना पड़ेगा, है ना, डेप्रीसिएशन हटाना पड़ेगा, मूल ह्रास हटाना पड़ेगा, इसी को हटा दीजिए। आप डेप्रीसिएशन को निकाल देंगे तो नेट वैल्यू आ जाएगी, शुद्ध वैल्यू आ जाएगी। बाजार कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद से मूल ह्रास हटा दीजिए, डी सही है। चलिए थर्टीन देखिए, यहाँ पे ग्लोबलाइजेशन के बारे में पूछा गया है, वैश्वीकरण से होने वाले लाभों के बारे में बताइए। वैश्वीकरण हो रहा है, ग्लोबलाइजेशन हो रहा है, कंपटीशन तो बहुत तगड़ा है। कंपटीशन से क्या होगा? क्वालिटी आपको बेटर मिलेगी, क्योंकि किसी भी कंपनी को सर्वाइव करने के लिए क्वालिटी उसको अच्छी करनी पड़ेगी, अपनी अपनी सर्विस अच्छी करनी पड़ेगी, नहीं तो वो सर्वाइव ही नहीं कर पाएगी। पहला बिल्कुल सही है। दूसरा है उपभोक्ताओं यानी कंज्यूमर यानी आप और हम के लिए विकल्पों में कमी आई है। कमी नहीं आई है भाई, बहुत सारे ऑप्शंस हैं, और अब तो इतने ऑप्शंस हो गए हैं कि पता ही नहीं चलता है कि कौन ओरिजिनल प्रोडक्ट है, कौन पायरेटेड प्रोडक्ट है, है ना। तो दूसरा तो गलत है। तीसरा है वस्तुओं की गुणवत्ता में सुधार तथा मूल्यों में कमी आई है, ये सही है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे निकाल दीजिए, सी सही है। फोर्टीन देखिए, फोर्टीन में जीएसटी पढ़ के रखे हैं ना, जीएसटी कास्केडिंग इफेक्ट। चलिए बताइए कास्केडिंग इफेक्ट क्या है? कास्केडिंग इफेक्ट का मतलब होता है डबल टैक्सेशन या फिर ट्रिपल टैक्सेशन। ये क्या चीज़ है? दो बार टैक्स देना पड़ रहा है, तीन बार टैक्स देना पड़ रहा है, चार बार टैक्स देना पड़ रहा है, यानी करों पर कर जो लगता है उसे कास्केडिंग इफेक्ट बोलता है, करों पर कर। लेकिन अब तो ये चीज़ ख़त्म कर दी है गवर्नमेंट ने। इसको ख़त्म करने के लिए क्या लाया गया है? जीएसटी लाया गया है। जीएसटी कैसा टैक्स है? इनडायरेक्ट टैक्स है, अप्रत्यक्ष कर है, इनडायरेक्ट टैक्स। ये डबल टैक्सेशन, ट्रिपल टैक्सेशन, दो बार कर लग रहा है, तीन बार लग रहा है, कहाँ पे लग रहा है? किसी भी प्रोडक्ट को कंपनी से कंज्यूमर तक पहुँचने में बहुत सारे टैक्स लगते थे। एक टैक्स होता था एक्साइज टैक्स, है ना, वैट टैक्स होता था, वैल्यू एडेड टैक्स होता है, इन सबको ख़त्म कर दिया। इस चीज़ को आपको एग्जांपल से समझाते हैं। एक कोई कंपनी है, गाड़ी बना रही है, कार बना रही है, कार की कॉस्ट है मान लीजिए दो लाख आई, ठीक है, दो लाख आई।
दो लाख के बाद वो क्या करेगा, अपना प्रॉफिट भी जोड़ेगा। इसमें प्रॉफिट जोड़ेगा वो कम से कम पचास हज़ार तो जोड़ेगा, दो लाख की चीज़ बना रहा है। तो इसकी कॉस्ट हो गई फिर ढाई लाख, कार की कॉस्ट हो गई ढाई लाख। इसके बाद जब वो मार्केट में भेजेगा इस कार को तो उस पर लगेगा एक्साइज ड्यूटी, ठीक है, एक्साइज ड्यूटी प्रोडक्शन लेवल पर एक्साइज ड्यूटी लगती है, तो वो भी कुछ लग जाएगी, दस परसेंट लग जाएगी। इसके बाद फिर वैट भी लग जाएगा, वैल्यू एडेड टैक्स दस परसेंट। तो ये फाइनली कंज्यूमर तक पहुँचते पहुँचते बहुत महंगी हो जाएगी। अब गवर्नमेंट ने क्या किया, इस एक्साइज ड्यूटी को हटा दिया और वैट को हटा दिया, लेकिन इस प्रॉफिट को तो नहीं हटाएगा ना गवर्नमेंट, क्योंकि वो तो कंपनी बना रही है, वो प्रॉफिट के लिए काम ही कर रही है। लेकिन ये जो डबल टैक्स लग रहा है, एक्साइज ड्यूटी लग रही है, वैट टैक्स लग रहा है, इन सबको हटा के यहाँ पे नया टैक्स इंट्रोड्यूस किया है जीएसटी। अब ये जीएसटी एक ही साथ लिया जाता है कंज्यूमर से, ठीक है, कंज्यूमर लेवल पर अब जीएसटी लिया जाता है। अब एक ही बार कंज्यूमर को यहाँ पे टैक्स देना है, तो कुछ हद तक जीएसटी का फ़ायदा है। ऐसा नहीं है कि एक्साइज ड्यूटी हटा दिया, वैट हटा दिया तो कंज्यूमर को बहुत बड़ा फ़ायदा हो गया, बहुत बड़ा फ़ायदा नहीं हुआ है, हाँ लेकिन फ़ायदा है। कर लेंगे अब तो बी ऑप्शन पढ़िए, बी ऑप्शन में लिखा है एक ही वस्तु पर बार बार कर लगना, सही हो जाएगा बी। चलिए चलिए फिफ्टीन देखिए, यहाँ पे बहुआयामी निर्धनता सूचकांक, multi dimensional poverty index, multi dimensional poverty index. हम लोगों ने एसडीआई भी पढ़ा था, है ना। एसडीआई में जो वर्तमान स्थिति है भारत की कितनी है, एक सौ बत्तीस ना, और पुरानी स्थिति एक सौ इकतीस थी, एक अंक की गिरावट आई है। और ये जिस पैरामीटर पे बनती थी वो पैरामीटर भी तीन पढ़े थे हम लोगों ने, क्या था, स्वास्थ्य था, शिक्षा था और जीवन स्तर था। यहाँ पे पहला स्टेटमेंट पढ़िए, बहुआयामी निर्धनता सूचकांक की संकल्पना को वर्ष 2010 में अपनाया गया। इसको पहले किस नाम से जानते थे? बहुआयामी निर्धनता सूचकांक का जो पुराना नाम था वो मानव गरीबी सूचकांक था, लेकिन फिर अपडेट कर दिया गया 2010 से। ये करेक्ट है। दूसरा है मानव गरीबी सूचकांक की संकल्पना को त्याग कर, अच्छा यही चीज़ लिखी है, बी ऑप्शन सही है। सी है, इस सूचकांक में S D I human development index को प्रतिबिंबित करने वाले चार आयामों को सम्मिलित किया गया है, जिन्हें बारह सूचकों में विभाजित किया गया। नहीं, आपने एस डी I में तीन इंडिकेटर पढ़े थे जो अभी हम लोगों ने ऊपर सीखा, हेल्थ देखा था, एजुकेशन देखा था और, और यहाँ पे स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ है ना, जीवन स्तर। और इसके सब पैरामीटर भी होते हैं, सब पैरामीटर दस होते हैं। मैं यहाँ पे इमेज लगा दूंगा तो देख लेना पॉज करके। लेकिन यहाँ पे कितना लिख रहे हैं, यहाँ पे ये चार लिख रहे हैं, चार नहीं है तीन है। एस डी I जिन पैरामीटर पर बनता है उसी पैरामीटर पर इस इंडेक्स को भी बनाया जाता है, बहुआयामी निर्धनता सूचकांक को। और यहाँ पे जो सूचक लिख रहे हैं, इंडिकेटर बारह लिख रहे हैं, बारह नहीं है दस है।
ठीक है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। कर लेंगे। सिक्सटीन यहाँ पे मैच कराइए फिजिकल क्वांटिटी से उनकी इकाई से। आसान सा क्वेश्चन है, इनको जल्दी जल्दी से कर लेते हैं। पहला है एक्सीलरेशन, त्वरण। त्वरण की यूनिट क्या होती है? मीटर पर सेकंड स्क्वायर। बल, फोर्स, न्यूटन होता है। और ये जो वर्क डन है, वर्क डन ये जूल हो जाएगा, ठीक है, जूल हो जाएगा। और ये जो आवेग है, इम्पल्स है, ये न्यूटन सेकंड हो जाएगा, न्यूटन सेकंड। मिला लेना इनको, डी ऑप्शन सही है। सेवनटीन देखिए, वह थर्मामीटर जो 2000 मापने हेतु, 2000 डिग्री सेल्सियस मापने हेतु उपयुक्त होता है। बताइए जल्दी से, कितनी बार पढ़े हैं? हज़ारों बार पढ़ चुके हैं जब से तैयारी कर रहे हैं। पायरोमीटर बोलते हैं, पायरोमीटर, पायरो रूट वर्ड होता है हाई टेम्परेचर का, हाई टेम्परेचर का पूर्ण विकिरण पायरोमीटर। एटीन में एक ट्रेन जैसे ही चलना प्रारंभ करती है, उसमें बैठे हुए यात्री का सिर पीछे की ओर झुक जाता है। क्या है ये? इनर्शिया है। चलती हुई गाड़ी में आपके शरीर का जो भी पोर्शन इस गाड़ी के कांटेक्ट में होगा, वो हिस्सा तो गाड़ी को ही फॉलो करेगा, लेकिन जो हिस्सा कांटेक्ट में नहीं है, यानी ऊपरी वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, ये तो इनर्शिया के इफेक्ट में रहेगा ना, इनर्शिया के इफेक्ट में रहेगा। इनर्शिया का क्या मतलब है? न्यूटन्स फर्स्ट लॉ। न्यूटन का जो प्रथम नियम था गति का, क्या कहता है? जो वस्तु जिस अवस्था में है वो उसी अवस्था में ही रहना चाहेगी जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स, बाह्य बल नहीं लगाया जाए। तो यहाँ पे जो ऊपरी हिस्सा है शरीर का, ये फॉलो कर रहा है न्यूटन्स फर्स्ट लॉ को, कि ऊपरी हिस्सा विरामावस्था में रहना चाह रहा है। कर लेंगे, ये सही है। उन्नीस में पूछा है स्टैंडर्ड साउंड लेवल जो होता है ह्यूमंस में, मनुष्यों के लिए मानक ध्वनि स्तर कितना पढ़ते हैं? सिक्सटी डेसिबल पढ़ते हैं। जस्ट फैक्ट है। ट्वेंटी में है निम्नलिखित युक्तियों में से किसको मोटर गाड़ियों के इंजन को ठंडा करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? बहुत आसान सा क्वेश्चन है। रेडिएटर, गाड़ी के बाहर देखते होंगे फ्रंट में रेडिएटर लगा होता है, इस तरह की कुछ डिजाइन होती है, है ना। जिनके पास चार पहिया होगी वो देख रहे होंगे, और जिनके पास चार पहिया नहीं है वो दो पहिया में देख सकते हैं, लेकिन वहाँ पर रेडिएटर नहीं होता है, वहाँ पर फिन्स होते हैं। इंजन देखा ना आपने, दो पहिया में जो इंजन होता है वो कुछ इस तरह का डिज़ाइन का बना रहता है ना, ऐसे ऐसे फिन्स निकले होते हैं। ये जो फिन्स रहते हैं ये कूलिंग का काम करते हैं, ये कूलिंग का काम करते हैं। चलिए, और यहाँ पे जो पॉलीग्राफ लिखा है ये तो इससे झूठ पकड़ा जाता है। टरबाइन जो है ये मैकेनिकल पार्ट है, कल सीखा था हम लोगों ने थोड़ा बहुत, थर्मल पावर प्लांट में बताया था आपको। इस पर पानी गिराते हैं या फिर अगर थर्मल पावर प्लांट है तो सुपर हीटेड स्टीम को यहाँ पे इम्पैक्ट कराते हैं टरबाइंस पर, ताकि वो जनरेटर की शाफ्ट को घुमा सके और हमारे घर बिजली आ सके।
और ये जो क्वाड्रेंट होता है ये एक इंस्ट्रूमेंट है मेज़र करने के लिए, इससे मेज़र किया जाता है किसी एंगल को या फिर किसी हाइट को। चलिए ट्वेंटी वन देखिए, अब ट्वेंटी वन को इस तरफ करना पड़ेगा, ट्वेंटी वन इस तरफ है, यही मगजमारी यहाँ पे करनी पड़ती है। तो आप लोग जब तक क्वेश्चन पढ़िए, जब तक हम यहाँ पे सेटिंग वेटिंग करते हैं। ट्वेंटी वन पूछ रहा है जल की जो कठोरता आती है कैल्शियम सल्फेट से आती है, बिल्कुल करेक्ट है। एक फैक्ट ये याद रखें आप लोग भाई, उपयोग योग नहीं रहता, बिल्कुल नहीं रहता। आप बॉईल भी करोगे आफ्टर बॉइलिंग तब भी इसकी कठोरता नहीं जाती है, तो बड़ा डेंजरस है कैल्शियम सल्फेट, ये करेक्ट है। दूसरा है हीरा जो है तांबा और लोहे से कठोर होता है, ठीक है। वायु का जो मुख्य घटक है ऑक्सीजन नहीं होता है, क्या होता है? नाइट्रोजन होता है। सबसे ज़्यादा गैस कौन सी है? नाइट्रोजन है, फिर ऑक्सीजन है, इसके बाद तीसरा बताइए आर्गन ना, चौथा कार्बन डाइऑक्साइड। ये दो याद रखा करें, तीसरे नंबर का और चौथे नंबर का। और इसके बाद भी हम लोगों ने चार गैसों का सीक्वेंस देखा था, वो आपको कमेंट करके बताना है। चौथे में लगा है नाइट्रोजन वनस्पति घी के निर्माण में प्रयुक्त होता है, नाइट्रोजन नहीं होता है, कई बार पूछा है इस क्वेश्चन को वैसे। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन गैस यूज की जाती है, ठीक, हाइड्रोजन। चौथा गलत है और तीसरा गलत है, एक और दो सही है, लेकिन देख लेना सही पूछा है ना, ठीक है, ये सही है। पहले में पूछा है कोयला जो है फॉसिल फ्यूल है, ठीक, पेट्रोल भी फॉसिल फ्यूल है, सही है, नेचुरल गैस भी फॉसिल फ्यूल है, करेक्ट है। दूसरा है गैसोहॉल, बेंजीन और एल्कोहल का मिश्रण है। गैसोलीन के बारे में पढ़ा होगा, गैसोलीन प्लस एल्कोहल, गैसोलीन और एल्कोहल को मिला दीजिए तो गैसोहॉल बन जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो गैस होती है वो गैसोलीन होती है, बेंजीन नहीं होती है। बेंजीन गलत है, दूसरा गलत हो जाएगा। बेंजीन को क्या बोलते थे? सी सिक्स एस सिक्स। कक्षा ग्यारह बारह की केमिस्ट्री याद आ रही है, क्लास इलेवन ट्वेल्थ, इस तरह का डिब्बा बनता था। तीसरा है भूतापीय ऊर्जा, जियोथर्मल एनर्जी, एक ऐसा सोर्स है एनर्जी का, नॉन ट्रेडिशनल है, अपरंपरागत है, तो यहाँ पे सही लिखा है अपारंपरिक सोर्स है, ठीक है। चौथा है गोबर गैस का जो मुख्य कॉन्स्टिट्यूएंट होता है वो मीथेन गैस होती है, सी एच फोर होती है, ठीक है, चौथा सही है, वन थ्री फोर सही है। ट्वेंटी थ्री मैच कराइए, कौन सा सुमेलित नहीं है। अदरक जो है राइजोम, ठीक है। केसर बीज से प्राप्त नहीं होता है, केसर किससे प्राप्त होता है? पुष्प से प्राप्त होता है, पुष्प से, ये भी गलत है। अफीम, अफीम की डुंडी, ठीक है। और सन जो है वो तना होता है। सन को देखे होंगे, गांव से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आप अच्छी तरीके से जानते होंगे सन के बारे में। इससे हमारे दादा दादियाँ रस्सियाँ बनाते थे ना।
बी करेक्ट है, जो गलत मैच है। ट्वेंटी फोर देखिए, डेजर्ट प्लांट के बारे में पूछा है, मरुस्थलीय पौधे, इसको किया था ना पहले टेस्ट में, उसमें किया था शायद UPPCS की TEST SERIES में, टेस्ट नंबर थ्री में। रिवाइज कराएं फटाफट। C three plant, C four plant और कैम प्लांट। कैम प्लांट कौन से होते हैं, कैम पाथवे को कौन से प्लांट फॉलो करते हैं, डेजर्ट प्लांट फॉलो करते हैं। ये किस तरह का होता है? ये कुछ नहीं है, ये बस फोटोसिंथेसिस की एक प्रक्रिया है, प्रोसेस है। इसमें नई चीज़ क्या है? नई चीज़ ये है कि नाइट में फोटोसिंथेसिस होता है, नाइट में फोटोसिंथेसिस होता है। जो भी प्लांट कैम पाथवे को फॉलो करते हैं उन प्लांट्स के जो स्टोमेटा हैं, स्टोमेटा जो हैं, रंध्र हैं, ये डे टाइम में, डे टाइम में क्लोज रहते हैं और नाइट के समय पे खुल जाते हैं, ओपन हो जाते हैं। तो नाइट के समय पे ये कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करने लगते हैं। रात के समय पे ये फोटोसिंथेसिस करते हैं तो इनके अंदर जो पानी की मात्रा है वो बची रहती है, वो लॉस नहीं होती है, वाटर लॉस नहीं होता है। इनका जो रूट सिस्टम होता है, जड़ तंत्र होता है, वो काफ़ी लंबा होता है, बड़ा होता है पानी की तलाश के लिए। और यहाँ पर कारण लिखा है मृदा का उच्च तापमान जड़ विकास को। देखो ये वही क्वेश्चन ही है, GS वर्ल्ड ने भी इसी क्वेश्चन को दिया है, कोई नया क्वेश्चन थोड़ी ना बन रहा है। इस क्वेश्चन को हम लोग टेस्ट नंबर थ्री में किए थे, dhyeya ias की TEST SERIES में, UPPCS के लिए जो कर रहे हैं, सेम क्वेश्चन यहीं पे वो है, यहाँ पे GS वर्ल्ड के साथ में टेस्ट में यही क्वेश्चन है। तो इसको डिस्कस कर चुके हैं एक बार, कारण यहाँ पे गलत है, ये सही है। चलिए कोई नहीं, फिर से रिवाइज हो गया। ट्वेंटी फाइव में जमी हुई झील के अंदर मछलियाँ जीवित कैसे रह सकती हैं? मछलियाँ इसलिए जीवित रह सकती हैं क्योंकि झील के अंदर का जो पानी है वो थोड़ी ना बर्फ़ बन जाता है, है ना, वो जमता नहीं है। जो पानी जमता है वो सिर्फ ऊपर वाली लेयर होती है झील की, यही बस परत जमती है, लेकिन अंदर जो पानी भरा हुआ है ये लिक्विड स्टेट में रहता है। क्योंकि बाहर का जो टेम्परेचर है, सर्दियों में बाहर का जो टेम्परेचर है ये तो बहुत ज़्यादा कम है। आप लोगों ने फ्रीजिंग पॉइंट के बारे में पढ़ा होगा। फ्रीजिंग पॉइंट, किसी भी लिक्विड का फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है? जिस टेम्परेचर पर वो जम जाता है उसी को फ्रीजिंग पॉइंट बोलते हैं। तो जो यहाँ पे सर्दियों में बाहर का टेम्परेचर है, बाहर का फ्रीजिंग पॉइंट है, वो तो कम रहता है, लेकिन झील के अंदर जो पानी भरा है यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट बाहर के तापमान से ज़्यादा रहता है। इस वजह से अंदर का जो पानी भरा है ये जमता नहीं है। क्योंकि बाहर का जो वातावरण है इसके कांटेक्ट में कौन सा हिस्सा है झील का? ऊपरी हिस्सा है, तो ऊपरी हिस्सा जम जाएगा। सी यहाँ पे सही है। ठीक है, तो यहाँ पे पच्चीस क्वेश्चन कर लिए हैं, इसको कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। मिलते हैं अगले पार्ट में। बहुत बहुत शुक्रिया।